नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। अगर एक पर्टिकुलर उम्र में ना आप खुद को बूढ़ा महसूस करना नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि कोई भी आपको देखकर आपसे मिलकर पता ना लगा पाए कि आपकी उम्र कितनी है, आप खुद को फिजिकली और मेंटली बहुत फिट महसूस करना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में ये जो वीडियो है ना, ये आपके बहुत काम की है, क्योंकि यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एक बेहद प्रभावी anti aging कंसेप्ट के बारे में, जहाँ पर अगर आप इन बातों का ध्यान रखें और कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ रेगुलरली लें तो आप खुद को एक पर्टिकुलर उम्र में भी ना पूरी तरह से जवान महसूस कर सकते हैं। आप समझदार हैं, आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं एक बेहद प्रभावी anti aging कंसेप्ट के बारे में। देखिए, अगर आप बढ़ती हुई उम्र में जवान बने रहना चाहते हैं, आप बढ़ती हुई उम्र में बुढ़ापे का एहसास नहीं करना चाहते और दूसरों को भी नहीं जताना चाहते कि आपकी उम्र क्या है, तो ऐसे में सिर्फ अपने चेहरे की रंगत, चेहरे की स्किन, चेहरे की स्किन के ग्लो के ऊपर बात मत करिए, अपने शरीर के इंटरनल ऑर्गन्स के बारे में भी बात करिए, क्योंकि आपके स्किन का ग्लो, आपके स्किन के रिंकल्स, आपके स्किन की बनावट, आपके खाल की जो एक जिसे कहते हैं सजावट है, उन सभी चीज़ों के संग में कहीं ना कहीं आपके इंटरनल ऑर्गन्स जुड़े हुए हैं। इसलिए सिर्फ चेहरे के ग्लो के बारे में बात ना करें anti aging कंसेप्ट में, बल्कि बात करिए अपने ऑर्गन्स के बारे में, अपने स्टमक के बारे में जिसका काम है खाने को पचाना, अपने लिवर के बारे में जिसका काम है शरीर के में मेटाबॉलिज्म को अच्छा करना, अपनी किडनीज के बारे में जिनका काम है शरीर से गंदगी बाहर निकालना, अपनी आंतों के बारे में जिनका काम है शरीर में जो न्यूट्रिशन आपको मिल रहा है उसको एब्जॉर्ब करके आपके शरीर में पहुंचाना, अपने दिल के बारे में बात करिए जिसका काम है आपके पूरे शरीर का ध्यान रखना, और संग में अपने माइंड के बारे में बात करिए, ब्रेन के बारे में बात करिए जिसका काम है सब कुछ कंट्रोल करना। अगर आप इनके बारे में ना बात करके सिर्फ अपनी बाहरी सुंदरता के बारे में बात करेंगे तो आप उसे पूर्णतः anti aging कंसेप्ट नहीं कह सकते। जो भी लोग इस बारे में बात कर रहे हैं वो सिर्फ आपको बेवकूफ बनाने की बात कर रहे हैं, जिससे टेम्परेरी तौर पर कुछ दिन तक तो रिजल्ट्स मिल सकते हैं, लेकिन लंबे समय तक आप वो रिजल्ट्स नहीं पा सकते या मेंटेन करके रख सकते जिससे कि आप जवान बने रहें। तो अब सवाल उठता है कि ऐसे में आपको क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले ध्यान से समझिए, आपको अपने शरीर के न्यूट्रिशन के ऊपर ध्यान रखने की ज़रूरत है। क्या चाहिए आपको? अगर मैं प्रायोरिटी के हिसाब से बात करूं तो सबसे पहले आपको चाहिए एक सही मात्रा में विटामिन सी।
जो कि आपके शरीर के लिए हाईएस्ट एंटीऑक्सीडेंट है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है, बढ़ते हुए शरीर की उम्र को थामने का काम करता है और शरीर के मेटाबॉलिज्म के लिए, इम्यूनिटी के लिए बेहद ज़रूरी है। यहाँ पर जो दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज़ की रिक्वायरमेंट है आपकी बॉडी को, वो है रेटिनॉइड्स, जो कि विटामिन ए से मिलते हैं, जो कि कोलेजन मेकिंग के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो आपके चेहरे की सुंदरता, मांसपेशियों की ताकत और आपके शरीर की हीलिंग के लिए कोलेजन की बहुत रिक्वायरमेंट है, जो बिना रेटिनॉइड्स के आपको नहीं मिल सकती। इसलिए ये दोनों चीज़ें न्यूट्रिशन के पर्सपेक्टिव में, जब हम एजिंग पर्सपेक्टिव की बात करते हैं ना, तो बेहद इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। इसके अलावा आपको चाहिए सही मात्रा में प्रोटीन, जो कि आपके शरीर की मांसपेशियों के लिए, आपके शरीर की, आपकी स्किन की हीलिंग के लिए, आपके इंटरनल ऑर्गन्स की हीलिंग के लिए बेहद ज़रूरी है। तो अगर आप सही मात्रा में प्रोटीन नहीं खा रहे हैं तो भूल जाइए कि आप अपने शरीर की उम्र को थाम सकते हैं। इसके अलावा आपको अपने शरीर के लिए चाहिए भरपूर मात्रा में पानी, क्योंकि बिना पानी पिए या बिना सही क्वालिटी का पानी पिए आप अपने शरीर के एजिंग को नहीं रोक सकते। अब आप डिहाइड्रेट हो जाएंगे तो मल्टीपल लेवल्स पर आपको अलग-अलग चीज़ें महसूस होने लग जाएंगी, आपके शरीर में अलग-अलग तरह की बीमारियां डेवलप कर जाएंगी। तो आप कैसे जवान खुद को महसूस करेंगे, ध्यान से सोच लीजिए, क्योंकि जो पानी आप पी रहे हैं अगर वो पानी एसिडिक है, अगर उस पानी का टीडीएस कम है, 100 से नीचे है, आपने आरओ में आप, आप, आपके घर में आपका आरओ है या आपके घर में जो सप्लाई का पानी आ रहा है या जो बैरल का पानी आ रहा है जिसे आप पी रहे हैं, अगर उसका टीडीएस 100 से कम है तो वो आपको कहीं ना कहीं डिहाइड्रेट कर देगा। अगर वो एसिडिक है तो आपके शरीर के अंदर जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस है उसको बढ़ा देगा और उसकी वजह से आपकी उम्र जो है वो तेज़ी से बढ़ती हुई महसूस होने लग जाएगी। इसके अलावा आपको शरीर में न्यूट्रिशनल एस्पेक्ट में अलग-अलग तरह से एंटीऑक्सीडेंट्स की रिक्वायरमेंट है, जो कि आपको फल से, सलाद से, सब्जियों से रेगुलरली मिलते हैं। इसके अलावा कुछ चीज़ों से आपको बच के भी रहना है, जिनमें से पहला है स्मोकिंग, यानी आपको धूम्रपान नहीं करना है, आपको तंबाकू से दूर रखना है, आपको खुद अल्कोहल का कंजम्पशन नहीं करना है, शराब के सेवन से खुद को दूर रखना है। ये दोनों चीज़ें भले ही चाहे आप कभी-कभार कर रहे हैं, आप रेगुलरली कर रहे हैं, लेकिन थोड़े या ज़्यादा मात्रा में उसका आपके शरीर के ऊपर इफेक्ट कहीं ना कहीं दिखाई ज़रूर देता है। आज की जनरेशन जो कि स्मोकिंग की तरफ, अल्कोहल की तरफ एडिक्टेड होती जा रही है, अगर वो ये वीडियो देख रहे हैं तो रिक्वेस्ट है, अगर आप चाहते हैं कि बढ़ती हुई उम्र दिखाई ना दे, आपको सर के ऊपर बाल रहने लग जाएं, आपका शरीर जो है पहले से ज़्यादा बेहतर काम करे, आप खुद को ज़्यादा एक्टिव महसूस करें, तो आज ही धूम्रपान और अपना अल्कोहल यानी शराब का सेवन बंद कर दीजिए। इसके अलावा चाहे आप कुछ करें या ना करें, और अगर आप सब कुछ भी कर रहे हैं, हर तरह से अपना ध्यान दे रहे हैं, लेकिन अगर आप मन से दुखी हैं, अगर आप संतुष्ट नहीं हैं, अगर आप मन में बातों को रखते हैं, सोचते रहते हैं, टेंशन लेते रहते हैं, अपने जीवन की उधेड़-बुन में फंसे हुए हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप खुश नहीं रह पाएंगे। कई बार एक चेहरे की मुस्कुराहट आपके चेहरे से आपकी उम्र को बयान नहीं करने पा, कर पाती है। इसलिए स्ट्रेस से दूर रहना बेहद ज़रूरी है। जितना ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ता जाएगा जीवन के अंदर, चाहे वो ज़्यादा देर काम करने का स्ट्रेस हो या उतनी देर काम करने के बाद आपकी मानसिक प्रताड़ना की वजह से होने वाला स्ट्रेस हो, कहीं ना कहीं वो स्ट्रेस आपके शरीर के लिए, आपके जो मन है उसके लिए, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपकी बढ़ती हुई उम्र के ऊपर उसका असर तेजी से दिखाई देता है। आप कम उम्र में भी ज़्यादा उम्रदराज महसूस होने लग जाते हैं। ऐसे में कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ जो है ना, वो बेहद कारगर हैं, जो कि इन सभी प्रक्रियाओं में कहीं ना कहीं आपकी हेल्प ज़रूर करेंगी। अब कौन सी दवाइयाँ हैं, ध्यान से समझिए, रेगुलर लेने पर रिजल्ट्स जरूर देती हैं। पहली और मोस्ट इंपॉर्टेंट दवा यहाँ पर होम्योपैथी की जो आती है उसका नाम है five four six X. Five four six X एक सुपर सप्लीमेंट है जो कि होम्योपैथी के अंदर आता है और मरीज के शरीर में भरपूर न्यूट्रिशन देने का, और वो न्यूट्रिशन शरीर में एब्जॉर्ब हो उसमें भी उसकी हेल्प करता है। यानी कहीं ना कहीं थोड़ा मात्रा में न्यूट्रिशन भी देगा और वो न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब हो उसमें भी मदद करेगा। तो ये जो सुपर हेल्थ सप्लीमेंट है इसका नाम है फाइव फोर सिक्स एक्स। क्या क्या है इसके अंदर, ध्यान से समझिए। Calcium, iron, magnesium, sodium, potassium, इसके अलावा भरपूर मात्रा में फास्फोरस जो कि आपके शरीर के लिए बेहद ज़रूरी है। अब ये जब आप रेगुलरली लेते हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मैं अपने पेशेंट्स को कहता हूँ कम से कम छः महीने तक चार गोली सुबह चार गोली शाम रेगुलरली लो। जब आपके शरीर में एलिमेंट्स की न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी नहीं होगी तो बहुत सारी तकलीफ़ें आपके शरीर में कम हो जाएंगी और आपका शरीर अपने आप में जवान महसूस होगा। आपको कोई और सप्लीमेंट लेने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। अब जो दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट दवा है उसका नाम है जिनसेंग। देखिए, जो भी मरीज हमारे पास आते हैं जिनको एजिंग प्रोसेस की वजह से कभी नसों में दर्द शुरू हो जाता है, नसों में कमजोरी आने लग जाती है, मांसपेशियों में कमजोरी आ जाती है, मांसपेशियों में दर्द हो जाता है, जोड़ों में कमजोरी है, जोड़ों में दर्द शुरू हो जा रहा है, खासकर याददाश्त उनकी कमज़ोर होती जा रही है, बार बार चीज़ें भूल जाते हैं, दिमाग एक जगह नहीं रहता, दिमाग बहुत जल्दी बहुत जल्दी थक जाता है, और इसके अलावा वो सेक्सुअली भी अब धीरे धीरे करके वीक महसूस करने लग गए हैं, उतना ज़्यादा एक्टिव महसूस नहीं कर रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कितनी ज़्यादा उम्र बढ़ती जा रही है, किसी भी चीज़ में एंजॉयमेंट का महसूस नहीं कर पा रहे हैं, यानी किसी भी चीज़ के अंदर उनको खुशी नहीं मिल पा रही है, तो ऐसी कंडीशन में जिनसेंग ऐसे मरीजों के लिए बेहद कारगर दवा है। और जो लोग, जिन पेशेंट्स को मैंने जिनसेंग रेगुलरली दी है ना, जब वो कुछ महीनों तक रेगुलर जिनसेंग लेते हैं तो इससे उन्हें लंबे समय तक के लिए बहुत बढ़िया रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। अब कैसे लेनी है जिनसेंग, ध्यान से समझिए। देखिए, जिनसेंग का मदर टिंचर मार्केट में आता है, आप एक अच्छे ब्रांड का जिनसेंग का मदर टिंचर खरीदिए और मात्र पाँच बूंद दवा सुबह, पाँच बूंद दवा शाम, आधा कप पानी में डालकर आप रेगुलरली अगर जिनसेंग को ले रहे हैं और कम से कम तीन महीने से पाँच महीने तक रेगुलरली ले रहे हैं, तो जितनी मैंने चीज़ें आपको बताई हैं उनमें आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट्स और असर महसूस होगा। नसों में कमजोरी कम हो जाएगी, दिमागी तौर पर ज़्यादा एक्टिव महसूस करेंगे, मांसपेशियों में और जोड़ों में दर्द कम होगा और याददाश्त भी धीरे धीरे करके बेहतर हो जाएगी। इसके अलावा आप खुद को सेक्सुअली भी एक्टिव महसूस करेंगे। तो कुल मिला के एक जवान होने का अनुभव जो आपको मिलेगा वो जिनसेंग से वास्तव में मिलेगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट दवाई है, बहुत बढ़िया रिजल्ट्स देती है, आपको ज़रूर लेनी चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ पर तीसरी दवा के बारे में, जो कि बेसिकली दो दवाइयों का एक कॉम्बिनेशन है। और वो दो दवाइयाँ कौन सी हैं? पहली हो गई कुरकुमा लौंगा का मदर टिंचर और दूसरी हो गई मोरिंगा ओलिफेरा का मदर टिंचर। ये दोनों दवाइयाँ मैंने क्यों चूज करी है, ध्यान से समझिए। देखिए, सबसे पहले तो आपके शरीर में ये वो एंटीऑक्सीडेंट्स देती हैं जो कि यूएस एफडीए अप्रूव्ड हैं और शरीर के अंदर वास्तव में anti aging इफेक्ट को लाने में बेहद असरदार है। इसका असर चेहरे से लेकर शरीर के हर ऑर्गन में महसूस होता है और शरीर की अपनी जो एक इंडिविजुअल ताकत होती है, इम्यूनिटी होती है, वो भी बढ़ती है। कुरकुमा लौंगा में मौजूद है कुरक्यूमिन और हर कोई जानता है एंटी कैंसरस इफेक्ट इससे बेटर किसी और चीज़ में मौजूद ही नहीं है। बेहद इफेक्टिव है, बहुत बढ़िया काम करता है, बहुत बढ़िया रिजल्ट्स भी देता है। अब जो दूसरी दवा है मोरिंगा ओलिफेरा, उसमें मौजूद है क्योरसेटिन और कोलिनर्जिक एसिड, जो कि बीपी को कम करने में हेल्प करता है और ब्लड शुगर भी रेगुलेट करता है। तो ऑल इन ऑल ये तीन मदर जो तीन एंटीऑक्सीडेंट्स हैं ना, ये अपने आप में इतने इफेक्टिव हैं कि ये खुद anti aging इफेक्ट शरीर के अंदर प्रोड्यूस करते हैं। इसके अलावा ये दोनों दवाइयाँ जो हैं भरपूर इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व मौजूद हैं जो शरीर का ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम करते हैं। इसमें vitamin A, vitamin C, vitamin E भी मौजूद है, जो कि माना जाता है कि भाई अल्कोहल में टिंचर बनाने के बावजूद रिटेन रह सकता है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि दोनों दवाइयाँ कितनी इफेक्टिव हैं। इसके अलावा ना सिर्फ ये काम, बल्कि ये दोनों दवाइयाँ मिलकर anti bacterial, anti fungal, anti viral action भी देती हैं। यानी ये आपको जो शरीर में आने वाले इन्फेक्शंस हैं उनसे भी बचाती है। और अगर आपने कुरकुमा लौंगा की मेरी वीडियो देखी है और अगर आपने मोरिंगा ओलिफेरिया वाली मोरिंगा ओलिफेरा की वीडियो भी देखी है तो आपको समझ में आ जाएगा कि लिवर के लिए, किडनी के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए ये तीनों दवाइयाँ कितनी दोनों दवाइयाँ कितनी इफेक्टिव हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि आपको क्या करना है, किन बातों का ध्यान रखना है, कौन सी दवाइयाँ खानी है जिससे दूसरों को महसूस भी ना हो पाए कि भाई आपकी उम्र क्या है और आप खुद भी पहले से ज़्यादा एक्टिव और जवान खुद को महसूस कर पाएँ। अगर आपको इन सभी चीज़ों को लेने से, इन सभी चीज़ों को करने से फ़ायदा होता है, कमेंट सेक्शन आपका है, ज़रूर बताइए। दूसरों की मदद करनी हो, इस वीडियो को जनहित में दूसरों तक ज़रूर शेयर करिए। मेरी बात समझ में आई हो, मुझसे एग्री करते हो, थम्स अप ज़रूर दीजिए। ये जो आपका एक लाइक का बटन दबाना है ना, जो थम्स अप है, मुझे बहुत मोटिवेट करता है। और अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे ना, सब्सक्राइब करेंगे, हमसे जुड़ेंगे तो हम इसी तरह की अच्छी बातें आपसे ज़रूर करेंगे। मुझसे परामर्श की आवश्यकता हो, आप इस नंबर पर मेरे स्टाफ से बात करके मेरा अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू एंड जय हिंद।